आप सभी को मेरा नमस्कार। आपने मेरी पिछली वीडियो में जाना था कि प्राचीन भारत जिंक एक्सट्रैक्शन और स्मेल्टिंग में विश्व का गुरु था। उस वीडियो का लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा। पर प्राचीन भारत का metallurgy का ज्ञान जिंक तक सीमित नहीं था। आयरन के ज्ञान का प्रत्यक्ष उदाहरण तो आपको दिल्ली के आयरन पिलर को देखकर ही मिल जाता है। पर आज हम जानेंगे कि कैसे प्राचीन भारत क्रूसिबल Steel के क्षेत्र में भी अग्रणी था। प्राचीन भारत के Steel को वुड्स के नाम से प्रसिद्धि प्राप्त थी। वुड्स Steel विज्ञान और वैज्ञानिकों के मध्य विशेष महत्व रखता है। Michael Faraday, Jean Robert Bryant, Pavel Anosov जैसे प्रसिद्ध वैज्ञानिकों ने INDIAN वुड्स Steel पर इन्वेस्टिगेशंस की थी और यदि वुड्स पर यह अध्ययन ना हुए होते तो शायद कई आधुनिक उपलब्धियां जैसे ट्रेन्स और प्लेन्स हमें बहुत देरी से प्राप्त होती। तो इस वीडियो में हम भारत, Steel और विश्व के संबंध को जानेंगे। वीडियो 5 चैप्टर्स में डिवाइडेड होगी। Chapter 1, understanding steel and why world was interested in ancient Indian steel. Chapter 2, what's in a name. Chapter 3, it's all ours. Chapter 4, scientists and wootz. Chapter 5, they were they are. Chapter 1, understanding steel and why world was interested in ancient Indian steel. इस चैप्टर में हम ब्रीफली Steel के बारे में जानेंगे और जानेंगे कि क्यों विश्व प्राचीन भारतीय Steel के प्रति आकर्षित था। आयरन ओर से हमें सबसे पहले मिलता है पिग आयरन, जिसमें 93% आयरन और 4% कार्बन तथा कई अन्य इम्प्योरिटीज होती हैं। इस पिग आयरन से हमें रॉट आयरन और कास्ट आयरन भी मिलते हैं, जिनमें क्रमशः 0.15% कार्बन और 2 to 4% carbon होता है। पर जब यही कार्बन content 0.15% से 2% तक होता है, तब हमें मिलता है Steel नामक आयरन और कार्बन का अलॉय। इस अलॉय ने विश्व को बहुत कुछ दिया है और विश्व को यह अलॉय विश्व गुरु भारत ने दिया है। अभी आपको क्रूसिबल Steel के बारे में भी जान लेना चाहिए। फाइन Steel या कहे टूल Steel को प्राप्त करने की एक विख्यात विधि को क्रूसिबल प्रोसेस कहा जाता था, जिसे सर्वप्रथम भारत में ही प्रयोग में लाया गया था। पर विश्व का भारतीय क्रूसिबल Steel के प्रति आकर्षण बना ही क्यों? उत्तर है डेमस्कस स्वॉर्ड्स। अरब में बनाई जाने वाली ये तलवारें अपनी टफनेस, रेजिस्टेंस, शार्पनेस और रेजिलिएंट एज के लिए प्रसिद्ध थी। साथ ही इन पर कुछ विशेष सुंदर पैटर्न होते थे। इनका निर्माण भारतीय वुड Steel से किया जाता था और इन तलवारों की सुंदरता और शक्ति ने विश्व का ध्यान भारतीय Steel की ओर खींचा था। पर आखिर ये वुड्स नाम आया कहाँ से?
Chapter 2, what's in a name. Actually भारतीय क्रूसिबल Steel के लिए प्रयुक्त वुड्स शब्द भारतीय शब्द उक का एंग्लिसाइजेशन है। कन्नड़ भाषा में Steel को उकु कहा जाता था। प्राचीन संगम तमिल में इसे इकु कहा जाता था, जो बाद में उर्कु भी बोला गया। यही उक्कु वुड और वुड्स में बदला। जब यह क्रूसिबल प्रोसेस सेंट्रल एशिया पहुंचा तो इसे पोलैड बुलाया गया, जिसे पर्शियंस ने पोलैड बोला, मंगोलियन ने बोलेट बोला और रशियंस ने बुलात नाम से जाना। यही बाद में फौलाद के नाम से भी जाना गया। पर हम कैसे मान लें कि वुड्स या कहे क्रूसिबल Steel भारतीयों की ही then है? Chapter 3, it's all ours. अब आपके सामने इस बात के प्रमाण रखे जाएंगे कि वुड्स या कहे क्रूसिबल Steel भारत की ही then था। 1998 में पब्लिश्ड म्यूज वॉल्यूम 2 में जॉन वर्होइवन और एल्फ्रेड पेंड्रे का एक पेपर पब्लिश हुआ था। शीर्षक था the mysteries of Damascus sword. इसमें लिखा है, Wootz was the first high quality steel made anywhere in the world. According to reports of travelers to the east, the swords were made by forging small cakes of steel that were manufactured in southern India. This steel was called Wootz steel. Wootz steel first appeared in India between 300 BC to 500 AD. It was more than 1,000 years before steel as good was made in the West. पर ये तो मॉडर्न सोर्स है ना, कुछ प्राचीन देखते हैं। फर्स्ट सेंचुरी एडी के Roman author Pliny the Elder ने natural history the encyclopedia of Roman empire लिखी थी, जिसके 34वें खंड पर सेरेस नामक स्थान से आयरन के इंपोर्ट का वर्णन है। शुरू में कुछ लोगों ने सेरेस को चाइना से जोड़ा था, परंतु कालांतर में सत्य बाहर आया और पता चला कि सेरेस एक्चुअली तमिल चेरा क्षेत्र का परिचायक है। अमेरिकन जर्नल ऑफ आर्कियोलॉजी के वॉल्यूम 43 के पेज 100 पर लिखा है कि Damascus Steel अरब्स नहीं अपितु चेरा तमिल्स बनाते थे, जिसे भारत से एक्सपोर्ट किया जाता था। फर्स्ट सेंचुरी CE में लिखे गए रोमन यात्रा वृतांत the Periplus of the Erythraean Sea के पेज 70 पर प्लाइनी और आयरन दोनों का जिक्र है और लिखा है the best iron is that made by the Seres, और पेज 76 पर लिखा है wool bearing trees of Ceres और the Indians. तो स्पष्ट है दुनिया में आयरन या Steel एक्सपोर्ट करने वाले चाइनीज नहीं इंडियंस थे। पीटी क्रेडोक ने metallurgy के क्षेत्र में बहुत से लेख लिखे हैं। इनकी एक पुस्तक है early metal mining and production. इस पुस्तक में थर्ड सेंचुरी एडी के अलेक्जेंड्रियन एल्केमिस्ट जोसिमोस द्वारा INDIAN आयरन के वर्णन करे जाने का मेंशन है। जोसिमोस का वर्णन है कि the product was to be used to make marvellous swords and the process had been discovered by the Indians but exploited by Persians. अब एक अरबिक अकाउंट भी देखते हैं। 11th century AD के Arab scholar Abu Abdullah Muhammad al Idrisi al Qurtubi al Hassani असाबित। शॉर्ट में अल इदरीसी का एक वक्तव्य हेनरी यूले द्वारा translated the book of Sir Marco Polo the Venetian concerning the kingdoms and travels of the East में है। यहाँ लिखा है, Idrisi says on this subject, the Hindus excel in manufacturing of iron and in preparation of those ingredients along with which it is fused to obtain that kind of soft iron which is usually styled Indian steel. It is impossible to find anything to surpass the edge that you get from Indian steel. 1878 में published book the Indian Antiquary, a journal of Oriental Research के पेज 192 पर MJ वॉलहाउस के आर्कियोलॉजिकल नोट्स हैं। यहाँ लिखा है, the workmanship of the native hills can scarcely be surpassed. The districts of Salem, Coimbatore and North Arcot in which the best Indian steel has been manufactured from time immemorial. अब भारतीय वुड Steel पर वैज्ञानिकों की रुचि भी जान लेते हैं। Chapter 4, scientists and woods. भारतीय वुड Steel एक लंबे समय तक वैज्ञानिकों के लिए फैसिनेटिंग ऑब्जेक्ट रहा था। Della Porta, Joseph Maxon, Rene Antoine Ferchault de Reaumur जैसे प्रसिद्ध विद्वानों ने भारतीय वुड Steel के साइंटिफिक अध्ययन की शुरुआत की थी। जून 2006 में पब्लिश्ड रेजोनेंस के अंक में a tale of wood steel नामक एक पेपर पब्लिश हुआ था, जिसमें वर्णन है कि Steel के आयरन और कार्बन के अलॉय होने का तथ्य 1774 में स्वीडिश केमिस्ट टोबर्न बर्गमैन ने अपने वुड Steel के अध्ययन के बाद ही बताया था। पर वुड्स पर एक विस्तृत अध्ययन किया था माइकल फैराडे और स्टोडार्ट ने। 1820 में उनका experiment on the alloys of steel made with view to its improvement नामक शोध पब्लिश हुआ था। इसके अनुसार उन्होंने इंग्लिश और INDIAN Steel के साथ platinum, rhodium, gold, silver, nickel, copper और टिन को अलॉय करके देखा था, पर वे लोग एग्जैक्ट वुड Steel नहीं बना पाए थे। ब्रायंट ने वुड Steel प्राप्त करने के लिए 300 के लगभग एक्सपेरिमेंट्स भी किए थे। फाइनली 1960 में पेंसेरी ने बताया कि Damascus Steel एक हाई कार्बन Steel है। वेड्सवर्थ और शर्बी को ऐसे ultra high carbon steel manufacture करने हेतु पेटेंट भी दिया गया था और जॉन वर्नहोइवन और ए पेंड्रे ने Damascus Steel का प्रोडक्शन किया था। वुड्स की इन स्टडीज ने ही आधुनिक मटेरियल साइंस की नींव रखी थी। पर अंततः इस भारतीय ज्ञान का क्या हुआ? Chapter 5, they were they are. बहुत से मेटलर्जिस्ट और हिस्टोरियंस का मत है कि 1857 की क्रांति के बाद ब्रिटिशर्स ने वुड्स इंडस्ट्री को डिस्ट्रॉय करना शुरू कर दिया था। कुछ आर्टिकल्स के अनुसार ब्रिटिशर्स ने स्पेशल मशीन्स बनाई थी जिनसे वुड्स स्वोर्ड्स को तोड़ा जाता था, परंतु तब भी भारतीय फर्नेसेस समाप्त नहीं हुई। प्रसिद्ध एंथ्रोपोलॉजिस्ट वेरियर एल्विन ने द अगारिया नामक पुस्तक लिखी थी, जिसमें भारतीय आयरन स्मेल्टिंग ट्राइब्स के विषय में बहुत कुछ वर्णित है।
यहाँ लिखा है, the ancient smelting industry has of course greatly declined, yet neither famine nor foreign competition, heavy taxation nor poor technique, social degradation nor the most pitiful earnings have succeeded in altogether destroying the little clay furnaces which may still be found in many parts of India. Elwin ने यह भी लिखा है, the Agaria are a people absorbed in their craft and material. They seem to have little life apart from the roar of the bellows and clang of the hammer upon iron. तो क्या आपको लगता है कि भारत को इन लोगों को और इनके क्राफ्ट को बेहतर परिस्थितियां देनी चाहिए? और हम एज सिटीजन्स क्या इनके लिए कुछ कर सकते हैं? कमेंट कीजिए। और हाँ, चिंता ना करें क्योंकि सत्यमेव जयते। जय श्री हरि।